मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप भी दिल्ली जैसे शहर में, देश की राजधानी में अपना घर लेने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो को देखकर आप अपने साथ होने वाले फ्रॉड से बच सकते हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से जो है हम गलत हाथों में ना पड़े, किस तरह से जो है हमें प्रॉपर्टी लेना चाहिए, प्रॉपर्टी लेने के टाइम में हमें क्या-क्या, किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, समझ रहे हैं ना। और उत्तम नगर में आजकल काफ़ी, अगर हम यूट्यूब में सर्च कर लेना कि low cost flat, low cost houses, तो यूट्यूब में काफ़ी ज़्यादा जो है हमारे को रिजल्ट आता है उसका, और सारे के सारे जो है ना मैक्सिमम टू मैक्सिमम जो है आपको उत्तम नगर नवादा में दिखाएगा। तो ये उत्तम नगर नवादा का जो बिल्डर्स हैं, जो डीलर्स हैं, उनकी सच्चाई क्या है, क्या वो सही है या फ्रॉड है, है ना। और अगर सही है तो हमें उत्तम नगर में या नवादा में, द्वारका में घर लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, लेने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये तमाम बातें हम आपको आज के वीडियो में जरूर बताएंगे, तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं जयकरण ब्लैक से स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल TECHNICAL JAIK में। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे, ताकि आपको इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पूरी बातें विस्तार से। तो चलिए पॉइंट बाय पॉइंट बातों को समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये है कि जो भी प्रॉपर्टी आप लेने जा रहे हैं, सबसे पहले आप उस प्रॉपर्टी का ओनर पता कीजिए कि वो उस प्रॉपर्टी का ओनर कौन है, जिससे आप वो प्रॉपर्टी ले रहे हैं। क्या वही आदमी इस प्रॉपर्टी का ओनर है या नहीं, ठीक है ना। इस चीज़ का आप जो है बहुत अच्छे तरीके से जो है जांच कर लें, ठीक है। अभी ये पता कैसे करना है कि इस प्रॉपर्टी का ऑनर कौन है, इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखा है। आप ऊपर आई लिंक पे क्लिक करके जो है देख सकते हैं कि किस तरह से आप दिल्ली में मकान, दुकान, घर, ज़मीन लेने से पहले जो है उसके ओनर का पता लगा सकते हैं, ठीक है ना। नहीं तो क्या होगा कि आप आज हम प्रॉपर्टी ले लिए हैं और पता चला भाई कई सालों बाद जो है कोई और दावा करने आ गया प्रॉपर्टी पे, फिर वही वाली बात होगी कि प्रॉपर्टी का वाद विवाद छिड़ जाएगा, समझ रहे हैं ना, तो झंझट पड़ जाएगी। तो इससे पहले यही है कि प्रॉपर्टी लेने से पहले गाई ना करे, जल्दबाजी ना करे, सबसे पहले ये सब चीज़ों का जो है आप ब्यौरा ले ले, जांच पड़ताल कर ले। अब हम दूसरे पॉइंट पे आते हैं कि आप प्रॉपर्टी जो लेने वाले हैं उस पे क्या-क्या फैसिलिटीज़ उपलब्ध है, समझ रहे हैं ना। क्या वहाँ पे पानी का फैसिलिटी है, क्या वहाँ पे गैस पाइपलाइन का फैसिलिटी है, क्या वहाँ पे मीठे पानी का फैसिलिटी है, क्या उस एरिया के आसपास में बसावट है, क्या उस एरिया में जो है आपको वो तमाम रोज़मर्रा के ज़रूरत की चीज़ों का जो है व्यवस्था है, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है हॉस्पिटल, क्या उस एरिया में हॉस्पिटल का फैसिलिटी है, समझ रहे हैं ना। इन सब चीज़ों का जो है आप बखूबी से जो है जांच कर लें, और अगर आप इन सब चीज़ों का जांच करते तो आगे आपको जो है सहूलियत होने वाली है, समझ रहे हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं लोन फैसिलिटी पे। देखिए उत्तम नगर, नवादा जैसे क्षेत्र में जो है बिल्डर्स जो है ये दावा करता है कि भाई आप सिर्फ इक्कीस हज़ार रुपये लेके आइए और प्रॉपर्टी लेके जाइए, समझ रहे हैं ना। तो उस इक्कीस हज़ार का सच्चाई क्या है? देखिए वो इक्कीस हज़ार रुपये क्या होता है ना, एक तरह से जो है टोकन मनी होता है, ठीक है ना। वो ऐसा नहीं है कि आपने इक्कीस हज़ार दिया और आपका जो है घर आपके नाम कर दिया और ई एम आई बना के दे दिया, जी नहीं। वो एक टोकन मनी होता है, ग्यारह हज़ार, इक्कीस हज़ार, इक्यावन हज़ार, समझ रहे हैं ना। वो एक टोकन मनी होता है जो आप दे के जो है आप उस प्रॉपर्टी को दो दिन के लिए होल्ड कर लेते हैं। आप ग्यारह हज़ार, इक्यावन हज़ार, इक्कीस हज़ार जो देते हैं ना, उस हिसाब से ग्यारह हज़ार दोगे, प्रॉपर्टी दो दिन के लिए होल्ड कर दिया जाएगा। दो दिन तक वो किसी और से उस प्रॉपर्टी का डील नहीं करेगा। अगर आपने दो दिन के अंदर टोकन मनी नहीं जमा किया, मतलब कि टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट जमा नहीं किया, तो वो प्रॉपर्टी किसी और को दिखा देगा और हो सकता है वो किसी और से भी टोकन मनी ले ले। तो इन सब चीज़ों का आप क्लियरेंस कर ले, क्लियर कर ले इन सब बातों से, इन सब बातों का डीलर के साथ बैठ के, बिल्डर के साथ बैठ के, और कोशिश करें कि प्रॉपर्टी हमेशा बिल्डर से ले। डीलर से लेने में क्या होगा कि डीलर भी अपना कमीशन लेगा, समझ रहे हैं ना, तो आपको प्रॉपर्टी थोड़ी सी महंगी पड़ जाएगी। अब हम बात करते हैं लोन्स की। तो देखिए इन इस तरह का जो प्रॉपर्टी होता है, जो हम बिल्डर से प्रॉपर्टी लेते हैं, तो इनके पास जो लोन प्रोवाइडर होता है वो प्राइवेट कंपनी होती है। तो इन सब चीज़ से आप अवेयर होके चले कि जो प्राइवेट कंपनी से लोन आप ले रहे हैं उसका टर्म्स कंडीशंस क्या है, कितना परसेंट का ब्याज लगने वाला है, ये सभी चीज़ों का जो है आप पूरी तरह से जांच पड़ताल कर ले, सवाल जवाब कर ले। नहीं तो ऐसा ना हो कि आगे चल के आप जो है बुरी तरह से फंस जाए, ना घर के रहे ना घाट के रहे, समझ रहे हैं, और आपका पैसा भी बर्बाद हो जाए। तो इन सब चीज़ों का भी आपको प्रॉपर ध्यान रखना है कि जिससे भी आप लोन ले रहे हैं, जो भी कंपनी आपको लोन फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है, उसका कंडीशन क्या है, टर्म्स कंडीशंस क्या है, ब्याज दर क्या ले रहा है, ये तमाम चीज़ें आप पहले से जो है अच्छे से जो है इसका बातचीत कर ले, इसके बारे में पूछ ले बिल्डर से, समझ रहे हैं। तो चलिए अब हम लोग जो है प्रॉपर्टी का जो है रेट के ऊपर डिस्कस करते हैं कि भाई क्या रेट होता है। देखिए जनरली आप अगर यूट्यूब में वीडियो सर्च करते हैं two B H K, three B H K या जड़ से ज़मीन वाला जो मकान है उसका जो अगर आप सर्च करते हैं तो बहुत सारी वीडियो आपको दिख जाती है। बिल्डर्स बहुत सारे प्रॉपर्टी आपको दिखाते हैं लेकिन रेट नहीं बताते हैं। उसके पीछे भाई बहुत बड़ा कारण है रेट नहीं बताने का। अगर आपको रेट बता दिया, वीडियो में ही उन्होंने रेट बता दिया कि भाई इस प्रॉपर्टी का रेट अट्ठाईस लाख है, तो जो भी पार्टी जाएगा ना उसको अट्ठाईस लाख में वो प्रॉपर्टी देना पड़ेगा।
लेकिन रेट नहीं बताने का जो उनका कारण है वो ये है कि चार अलग प्रोफाइल का अगर पार्टी आ गया तो वो चार अलग तरह का जो है उनको रेट बताएगा, समझ रहे। अगर आपको 28 लाख बता दिया उन्होंने टू बी एच के का मान लीजिए, और आपसे बड़ा पार्टी चला गया, कार में बैठ के चला गया, तो वो कार वाला रेट उसको बताएगा, समझ रहे। अगर आप स्कूटी पे गए तो आपको स्कूटी वाला रेट बता दिया 28 लाख, अगर कोई कार वाला पार्टी चला गया तो उसको बोल दिया भाई 30 लाख का है या 31 लाख का है। तो इस हिसाब से जो है वो रेट बताता है। अगर आपको भी 31 बता देगा तो आप तो उल्टे पर वापस आ जाओगे, आओगे ना। तो इसलिए आपको वही रेट बताया जाता है जो आप अफोर्ड कर पाओगे। उनको पता चल जाता है कि भाई ये इतना रेट तक जो है ये ले लेगा, समझ रहे हैं। तो ये रीज़न होता है रेट नहीं बताने का। अब हम आपको रेट बता देते हैं ताकि आपको थोड़ा सा खुलासा हो जाए, क्योंकि भाई इसके ऊपर मैं करीबन एक महीने से भाग रहा हूँ इसके, इसका जानकारी कलेक्ट करने के लिए, और ख़ास आप लोगों के लिए मैं ये जानकारी कलेक्ट करके लाया हूँ कि भाई जो प्रॉपर्टी का रेट होता है वो क्या होता है। कई सारे बिल्डर से मैंने मुलाकात किया, कई सारे बिल्डर से मैंने बातचीत की इसके बारे में, तब जाके मुझे ये पता चला है। तो आपको मैं बता दूं कि टू बी एच के का जो रेट होता है, खास करके उत्तम नगर, द्वारका, नवादा, डी के मोहन गार्डन, समझ रहे हैं ना, शिव विहार, इन सब जगह में जो टू बी एच के का फ्लैट का जो रेट होता है वो 22 लाख से स्टार्टिंग होके जो है 40 लाख तक जाता है। अब ये वेरिएशन क्यों है? ये वेरिएशन जो है स्क्वायर फुट पे वेरिएशन है। अगर जि, जिस हिसाब से स्क्वायर फुट में बढ़ोतरी करोगे आप, आ, आ, स्पेस स्पेसियस जगह लेना चाहोगे उस हिसाब से आपका रेट बढ़ता जाएगा। थ्री बी एच के की हम बात करें तो थ्री बी एच के अड़तीस लाख से रुपये रुपये से लेके जो है आपको बासठ पैंसठ लाख रुपए तक का आता है थ्री बी एच के। एक, एक दो जगह मुझे जो है साढ़े तैंतीस लाख चौंतीस लाख का भी जो है थ्री बी एच के देखने को मिला था, लेकिन उसका स्पेस काफ़ी कम था। तो ये समझ लीजिए वो three B H K two B H K के बराबर था, समझ रहे हैं ना। उन्होंने बस यही करा था कि दो तीन कमरे बना दिए, एक हॉल बना दिए छोटे छोटे। तो ये होता है इनका कॉस्टिंग। तो आप इस हिसाब से माइंड माइंड सेट करके चले। लगभग अगर मैं आपको बता दूं तो पचपन गज का अगर आप टू बी एच के लेते हैं, पचपन गज का, तो वो आपको अराउंड जो है पच्चीस से अट्ठाईस लाख के बीच में मिल जाएगा पचपन गज। डिपेंड करता है एरिया के ऊपर भी कि अगर आप आ, आ, बिल्कुल मेट्रो के टच में आ रहे हैं, बिल्कुल मेट्रो के टच में आप अगर लेते हैं पचपन गज तो वो आपको करीबन जो है चौंतीस लाख के आसपास पड़ेगा। अगर आप अंदर लेते हैं काफ़ी, मतलब दो किलोमीटर तीन किलोमीटर अंदर चले जाते हैं, तो वही चीज़ आपको जो है पच्चीस लाख छब्बीस लाख अट्ठाईस लाख का पड़ेगा। अब हम बात करते हैं कि छत का क्या हिसाब किताब होता है। अगर आप छत लेते हैं वो भी एरिया पे डिपेंड करता है। अगर आप मेट्रो से, मेट्रो के टच में जो फ्लैट लिए हैं उसका छत अगर आप लेते हैं तो आपको दो लाख रुपए एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। अगर आप अंदर वाला छत लेते हैं, मतलब कि दो तीन किलोमीटर अंदर है, डेढ़ किलोमीटर अंदर है, उस मकान का अगर आप छत परचेस करते हैं तो आपको एक लाख रुपए छत का भी देना पड़ेगा। कार पार्किंग की जहाँ तक बात करें तो कार पार्किंग का जो कॉस्ट होता है वो एक लाख से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक का होता है कार पार्किंग का कॉस्ट। तो ये चीज़ जो है आप लोग आ, समझ के चले, है ना। उसके बाद ये जानने के बाद आपको मन में माइंड मेकअप हो जाएगा आपको कि भाई मुझे जाना चाहिए फ्लैट देखने, प्रॉपर्टी देखने या नहीं जाना चाहिए। तो चलिए अब हम लोग ये समझ लेते हैं कि जो इतनी सस्ती प्रॉपर्टी वहाँ पे मिलता है उसमें कितनी सच्चाई है। कहीं फ्रॉड तो नहीं कर लेता, कहीं बिल्डर्स झूठ तो नहीं बोलता है, झूठ बोल के हमसे कुछ अमाउंट लेके कहीं हमें दौड़ाने तो नहीं लगेगा कि भाई दौड़ते दौड़ते चप्पल गिर जाए लेकिन हमारा पैसा, हमारा प्रॉपर्टी हमको मिले ही ना। देखिए इसके ऊपर मैंने काफ़ी, मेरे मन में भी कई सवाल थे, इसके लिए मैंने जो है सोचा कि इसके ऊपर रिसर्च करें, ठीक है। तो मैंने काफ़ी इस पर जो है रिसर्च किया इस बात को लेके, तो ये सही है, बहुत सारे लोगों ने अपने अपने प्रॉपर्टी ले रखे हैं उस एरिया में और इतना सस्ता प्रॉपर्टी मिलने के पीछे भी एक कारण है दोस्तों। देखिए सबसे पहले मैं आपको रेट की बात कर लूँ तो अगर आप दिल्ली एनसीआर चले जाते हैं, एनसीआर में आप चले जाइए, मेट्रो कनेक्टिविटी से करीबन सात आठ किलोमीटर अगर आप अंदर घुस जाते हैं गांव क्षेत्र में, उस गांव भी उस तरह का गांव क्षेत्र जहां पे बसावट नहीं है, इक्का दुक्का घर कहीं पे है, तो उस क्षेत्र का जो ज़मीन है आपको करीबन जो आठ लाख आठ हज़ार रुपये गज, नौ हज़ार रुपये गज, साढ़े नौ हज़ार रुपये गज, दस हज़ार रुपये गज जो है आपको उस क्षेत्र में ज़मीन मिलेगा। अब आते हैं हम लोग दिल्ली के अंदर। दिल्ली में भी कुछ सेलेक्टेड एरिया में आते हैं, जैसे कि नजफगढ़ हो गया, चंचल पार्क हो गया, इन सब जगह में, नागलोई साइड में, इन सब जगह में हम अगर चले जाएँ तो वहाँ पे ज़मीन जो है हमें लगभग जो है चालीस से पचास हज़ार रुपये गज जो है ज़मीन मिल जाएगा। अब हम लोग आ जाते हैं द्वारका, नवादा, है ना, उत्तम नगर, डीके गार्डन की तरफ आ जाएं तो यहाँ पे ज़मीन जो है लगभग जो है ये समझ लीजिए साठ हज़ार से लेके जो है लाख रुपए तक का जो है गज चलता है। कहीं कहीं डेढ़ डेढ़ दो दो लाख रुपए गज भी चल रहा है ज़मीन। और सेंटर दिल्ली की तो हम बात ही नहीं कर सकते हैं क्योंकि भाई साहब काफ़ी कॉस्टली है सेंटर दिल्ली। तो हम वहाँ की बात करें जहाँ जिनके लिए हम प्रॉपर्टी लेने की सोच रहे हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि एक छोटा सा कैलकुलेशन बता रहा हूँ, मान लीजिए ज़मीन उन्होंने जो डीलर ने सत्तर हज़ार रुपये गज खरीदा, दो सौ गज का प्लॉट है मान लीजिए, तो सत्तर हिसाब सत्तर हज़ार के हिसाब से दो सौ गज प्लॉट का कॉस्ट हो गया एक, एक करोड़ चालीस लाख, है ना, डेढ़ करोड़ मतलब एक करोड़ चालीस लाख राउंड फिगर में, तो एक करोड़ चालीस लाख का प्लॉट है। अब ये लोग क्या करते हैं ना, जो भी अपार्टमेंट बनाता है उस प्लॉट पे ग्राउंड फ्लोर नहीं बनाता है, ठीक है। और हम सब जानते हैं कि ग्राउंड फ्लोर बनाने में ही सबसे ज़्यादा खर्चा आता है। वो ग्राउंड फ्लोर नहीं बनाएगा, वो क्या करेगा, मजबूती से पिलर डालेगा, मजबूती से जब मकान का नींव डालेगा, ठीक है, मजबूती से मकान का बीम रहेगा, मजबूती से उनका जो है लिंटर रहेगा। बाकी का काम ग्राउंड फ्लोर में नहीं होता। ग्राउंड फ्लोर को वो लोग एज अ पार्किंग उपयोग करते हैं और पार्किंग का भी वो चार्ज करते हैं। अगर आप कार पार्किंग लेते हैं तो एक से डेढ़ लाख रुपए का जो है आपको कार पार्किंग लेते हैं, तो पार्किंग का पूरा चार्ज होता है। अब हम आते हैं अपर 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 ग्राउंड का जो है बात करते हैं, तो अपर ग्राउंड से ऊपर ही जो फ्लोर बनना शुरू हो जाता है। अब हम एक एस्टिमेटेड कॉस्ट लेके चलते हैं। क्या होगा कि वहाँ पे 200 गज का ज़मीन है अगर, तो उस पर वो लोग कम से कम नहीं तो तीन फ्लैट निकालेगा, टू बी एच के और दो सॉरी दो टू बी एच के और एक तीन थ्री बी एच के का। अब मान लीजिए एक टू बी एच के बनाने में उसको लगभग जो है उनको पंद्रह लाख रुपए की कॉस्टिंग आ रही है, तो दो टू बी एच के बनाने में तीस लाख की कॉस्टिंग आ गई, और थ्री बी एच के मान लीजिए उन्होंने बीस लाख रुपए का बना दिया, तो तीस और बीस पचास लाख रुपए। तो एक फ्लोर पे उन्होंने पचास लाख का कॉस्टिंग लगाया, पचास लाख में उनका एक फ्लोर तैयार हो रहा है। ऐसा ऐसा उन्होंने चार फ्लोर तैयार कर दिया। पचास लाख रुपए में उन्होंने एक फ्लोर तैयार किया और एक फ्लैट को टू बी एच के का एक फ्लैट को उन्होंने अट्ठाईस लाख में मान लो बेच दिया। दो टू बी एच के है तो उन्होंने अट्ठाईस दूना छप्पन लाख रुपए में उन्होंने टू बी एच के बेच दिया और तीस लाख रुपए में मान लीजिए तीस चालीस लाख रुपए में उन्होंने जो है थ्री बी एच के बेच दिया। तो छप्पन और चालीस मिला के हो गया आपको छियानवे लाख रुपए। उन्होंने छियानवे लाख रुपए में एक फ्लैट बेच दिया, एक फ्लोर, ठीक है ना। जबकि एक फ्लोर का उनका जो लागत था, लागत वैल्यू उनका था पचास लाख रुपए, समझ रहे हैं। पचास लाख रुपए में उन्होंने बनाया और छप्पन छियानवे लाख में उन्होंने सेल आउट कर दिया, मतलब कि छियालीस लाख रुपए का प्रॉफिट उनको एक फ्लोर पे हो रहा है। तो एक मोटा मोटी हम लेके चले कि सारा खर्चा काटने के बाद, जैसे हमने अभी छियालीस लाख का कैलकुलेशन बनाया कि लगभग हो सकता है उसको छियालीस लाख रुपए एक फ्लोर पे कमाई हो जाता है। तो ऐसा भी नहीं है कि पूरा का पूरा छियालीस लाख उनका ही हो जाता है, उसमें बहुत सारे छोटे मोटे खर्चे भी होते हैं। अब वो सारा खर्चा काटने के बाद, ठीक है ना, वो सारा तमाम खर्चा काटने के बाद अगर हम एस्टिमेटेड लाभ ले ले, एस्टिमेटेड प्रॉफिट लेके चले उनका, तो सब खर्चा काटने के बाद हो सकता है शुद्ध लाभ उनको लगभग बीस लाख रुपए जो है बच जाता होगा। बीस से पच्चीस ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, ये हम फाइनल बता नहीं सकते, मतलब ये हम लोग उतना आ, उतना अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं ना, समझे। तो ये बस आपको बताने के लिए मैंने छोटा सा कैलकुलेशन समझाया कि देखिए इस तरह से उन वो काम करते हैं, जिस वजह से जो है उनको भी लाभ हो जाता है और आपको भी लाभ हो जाता है। आप भी सस्ते में प्रॉपर्टी ले लेते हो। और दूसरी चीज़, बहुत बड़ी चीज़ ये है कि वो आपके लिए जो है लोन की फैसिलिटी करवा देते हैं। आप चाहिए नॉर्मली लोन लेने चाहिए बैंक में, नहीं मिलेगा, इतने कागज़ की मांग कर देगा कि आप परेशान होकर चले आओगे। लेकिन उन लोगों ने ये ऑप्शन निकाल दिया, फैसिलिटी निकाल दिया कि आप लोग लोन का फैसिलिटी ले सकते हो वहाँ से बीस से नब्बे से जो है अस्सी से नब्बे परसेंट तक का लोन फैसिलिटी आप लोगों को करा रहा है, जिससे आपके सपने पूरे हो सकते हैं। आपका जो सपना होता है दिल्ली में घर लेने का, वो पूरा कर सकते हैं। तो ऐसी बात नहीं, इसीलिए उत्तम नगर का बिल्डर भी ठीक है, आप उनसे डील कर सकते हैं, उनसे प्रॉपर्टी ले सकते हैं, कोई फ्रॉड नहीं होता है वहाँ पर, और आप अपना मन बना सकते हैं, माइंड मेकअप कर सकते हैं वहाँ तक जाने का, ठीक है। बाकी आप लोग एक खुद से विजिट करके देखिए, आप लोग को खुद पता चलेगा। जितनी मेरी रिसर्च थी, जितना मैंने पता किया, वो आप तक पहुँचा दिया। तो उम्मीद करता हूँ आज की जो जानकारी थी प्रॉपर्टी के ऊपर, दिल्ली में प्रॉपर्टी लेने के ऊपर, वो आपको समझ में आया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट आपके मन में है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछिए, हम कोशिश करेंगे उसका आंसर देने का। और अगर मैं कुछ नहीं जान पाया, अगर कुछ मैंने गलत बोला है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ये भी बता दें कि भाई ये गलत था, ऐसे हो सकता है, या कुछ जानकारी मुझे नहीं है तो आप भी मुझे सजेस्ट कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे।